मुझे पहले से ही रिकॉर्ड्स तोड़ने की आदत है।
Pushpa, Pushparaj,
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल AKB media में एक बार फिर से। आज के इस वीडियो में बात करेंगे अल्लू अर्जुन के Pushpa the rise के टोटल कलेक्शन के बारे में, मास महाराजा Ravi Teja के खिलाड़ी के फर्स्ट डे हिंदी कलेक्शन के बारे में, साथ ही साथ बात करेंगे पुनीत राजकुमार सर की लास्ट फिल्म James और राजकुमार राव की इस हफ्ते रिलीज हुई फिल्म Badhaai Do के फर्स्ट डे कलेक्शन के बारे में। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं, देखते रहिएगा पूरा वीडियो। तो दोस्तों सबसे पहले अगर बात करें इस हफ्ते के रिलीज हुई बॉलीवुड फिल्म Badhaai Do के बारे में, जिस फिल्म में हमें देखने को मिले हैं राजकुमार राव और भूमि पेडनेकर। बता दें दोस्तों इस फिल्म को पहले दिन बॉक्स ऑफिस पर जिस तरह की उम्मीद थी उसी तरह की ऑक्यूपेंसी मिली है। जी हाँ दोस्तों, बधाई फिल्म को मॉर्निंग वाले शोज में लगभग 11% की ऑक्यूपेंसी मिली, वहीं आफ्टरनून के शोज में फिल्म की ऑक्यूपेंसी 12 से 13% के बीच रही। हालांकि फिल्म की इवनिंग और नाइट की जो एडवांस बुकिंग है वो भी कोई खास नजर नहीं आई, जिसके चलते दोस्तों लग रहा है कि Badhaai Do फिल्म अपने पहले दिन ऑल इंडिया नेट कलेक्शन लगभग 2 करोड़ के रेंज में कर रही है। हालांकि फिल्म का बजट कम है और फिल्म को जितने स्क्रीन में रिलीज किया है उस हिसाब से 2 करोड़ का कलेक्शन भी कोई बुरा नहीं है। वही दोस्तों बात करें स्वर्गवासी पुनीत राजकुमार सर के आखिरी फिल्म James के बारे में, जिसका हिंदी टीजर फाइनली आज रिलीज कर दिया गया है। टीजर में कमाल का एक्शन है और पुनीत राजकुमार सर के दमदार लुक से साथ ही साथ दोस्तों James का जो टीजर है उसकी हिंदी डबिंग भी काफ़ी शानदार है। बताना चाहूँगा दोस्तों James के टीजर को 5 भाषाओं में रिलीज किया है और इसका हिंदी टीजर आपको यूट्यूब पर मिल जाएगा। हालांकि आपको बता दें कि James फिल्म रिलीज होने वाली है 17 मार्च को, तो उम्मीद लगाई जा सकती है कि यह फिल्म हिंदी मार्केट में भी एक अच्छी खासी कमाई कर सकती है। जी हाँ दोस्तों, मुझे पूरी उम्मीद है कि James फिल्म हिंदी मार्केट में पहले दिन लगभग 5 से 6 करोड़ की कमाई कर सकती है, क्योंकि James के साथ बॉलीवुड में कोई फिल्म रिलीज नहीं होगी। James के एक दिन बाद यानी कि 18 मार्च को अक्षय कुमार के बच्चन पांडे आएगी, तो James फिल्म अपने पहले दिन हिंदी मार्केट में कम से कम 5-7 करोड़ की कमाई तो कर ही सकती है। वही दोस्तों बात करें मास महाराजा Ravi Teja की फिल्म खिलाड़ी के बारे में, तो दोस्तों खिलाड़ी फिल्म आज हिंदी और तेलुगु दो भाषाओं में रिलीज हुई है। इस फिल्म का हिंदी में जीरो प्रमोशन किया गया था और अभी कुछ दिन पहले ही इस फिल्म का हिंदी ट्रेलर भी रिलीज हुआ, जिसके चलते तो बहुत सारे लोगों को यह भी नहीं पता है कि आज Ravi Teja की कोई फिल्म हिंदी में थिएटर के अंदर रिलीज हुई है। हालांकि जो डाई हार्ट फैंस होते हैं साउथ फिल्मों के, उन सबको पता था कि आज खिलाड़ी फिल्म हिंदी में रिलीज होगी, जिसके चलते इस फिल्म की हिंदी बुकिंग आज सुबह ठीक ठाक थी। लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि आज नॉर्थ इंडिया में खिलाड़ी फिल्म के जितने भी हिंदी शो है वो मॉर्निंग वाले पूरी तरह से कैंसिल हो गए। जी हाँ दोस्तों, जिस सिनेमा घर में मैं पब्लिक रिव्यू लेने जाता हूं उनसे जब मैंने पूछा कि खिलाड़ी फिल्म अपने यहाँ लगी है तो उन्होंने कहा कि लगी तो है, लेकिन खिलाड़ी फिल्म का जो कंटेंट है वो अभी तक नहीं आया, जिसकी वजह से खिलाड़ी फिल्म के मॉर्निंग वाले शोज कैंसिल करना पड़ रहे हैं। हालांकि दोस्तों फिल्म के मॉर्निंग शोज कैंसिल हुए, साथ ही साथ कई जगह पर फिल्म के हिंदी वाले आफ्टरनून के शोज भी कैंसिल हुए, जिसके चलते दोस्तों यहाँ पे खिलाड़ी फिल्म को पहले दिन बॉक्स ऑफिस पर हिंदी मार्केट में वो ओपनिंग नहीं मिली जिसकी हम उम्मीद कर रहे थे। जी हाँ दोस्तों, हमें लग रहा था कि खिलाड़ी फिल्म पहले दिन हिंदी मार्केट में दो से तीन करोड़ की कमाई करेगी, लेकिन फिल्म को आधे दिन सिनेमाघरों में चलाया ही नहीं गया, जिसके चलते जो रिपोर्ट अभी तक आई है उसके मुताबिक खिलाड़ी फिल्म अपने पहले दिन हिंदी नेट कलेक्शन लगभग एक से डेढ़ करोड़ की रेंज में कर रही है। हालांकि दोस्तों उम्मीद कर सकते हैं कि फिल्म वीकेंड में यानी कि कल और परसों हिंदी मार्केट में एक बड़ा जंप मार सकती है। वही दोस्तों बात करें आइकॉन स्टार अल्लू अर्जुन के blockbuster film Pushpa the rise के टोटल कलेक्शन के बारे में, तो दोस्तों Pushpa द राइज जो कि 17 दिसंबर को रिलीज हुई थी और फिल्म ने आज से नाइन्थ वीक में कदम रख दिया है। हालांकि फिल्म के जो शुरुआती आठ हफ्तों के हिंदी कलेक्शन है वो पूरी तरह से ताबड़तोड़ है और नाइन्थ हफ्ते में कई सारी फिल्में रिलीज हुई, उसके बावजूद भी Pushpa फिल्म गिने चुने सिनेमाघरों में हिंदी मार्केट में चल रही है। हालांकि बात करें Pushpa द राइज के अब तक के टोटल हिंदी कलेक्शन के बारे में, तो दोस्तों आपको बताना चाहूंगा कि Pushpa फिल्म ने अपने आठवें हफ्ते में हिंदी नेट कलेक्शन तीन करोड़ पच्चीस लाख रुपए का किया और इसी के साथ Pushpa द राइज का शुरुआती आठ हफ्तों में हिंदी नेट कलेक्शन एक सौ पांच करोड़ इक्यावन लाख रुपए का हो चुका है। हालांकि बात करें फिल्म के नाइन्थ वीक के फर्स्ट डे कलेक्शन के बारे में, तो दोस्तों ये फिल्म आज भी हिंदी मार्केट में लगभग पंद्रह से बीस लाख रुपए की कमाई कर सकती है।